तोडेज टॉपिक इस लिमिटेशन्स ओफ जीडीपी लिमिटेशन्स ओफ जीडीपी पहले हमें इस चीज को समझना है कि ये जीडीपी की लिमिटेशन्स क्या है मुत लगे एक कुश्चिन का मीनिंग क्या है कुश्चिन का मीनिंग ये है बच्चा कि GDP, gross domestic product that means हमारी domestic income हमारी economy की income हमारी economy की income जब increase होती है तो क्या उसके साथ welfare भी increase होता है या नहीं होता है generally हम कहते हैं कि GDP का welfare के साथ positive relation है अगर एक economy के GDP increase हो रही है तो economy का welfare हो रहा है simply हम नहीं सा माना हुआ है बट यहां हम कुछ points discuss करेंगे जिन से आपको यह पता चलेगा कि GDP के बढ़ने पर भी economy का welfare नहीं बढ़ रहा देखो GDP का meaning क्या होता है all goods and services produce in a economy ठीक है produce in a country within a financial year कि एक country में one year में कितनी goods and services produce हुई है वो GDP है और आपका भी मानना होगा कि जितनी जादा goods बनेंगी उतना जाद economy का welfare होगा बट जो points में discuss करने वाले हैं उनसे आपको clear होगा कि GDP के बढ़ने से जरूरी नहीं कि economy का welfare होगा ही होगा पहला है distribution of income GDP मैंने आपको पहले भी कई बार बताया है कि P जो है product है product को income का identical कहा जाता है कि product and income बोथ हार से देखो सबसे पहला point है distribution of income distribution of income का meaning GDP increase हो रही है अब GDP में तो सभी की income आती है किसी एक person की income तो आती ही नहीं है ठीक है आप जब सब की income आती है तो सब की income में रतन टाटा ये आपके जो reliance जी रूबाई अम्मानी अनी लंबानी मुकेश अम्मानी और एक तो average income में average income का meaning होता है सब की income almost same है ठीक है मतलब average एक idea होता है तो आप बताइए मुझे क्या आप में से कोई ऐसा person है जिसकी income अम्मानी जी की income किसके equal हो किसी की भी नहीं है तो distribution of income का meaning यहाँ पे है कि जो income है इसका distribution कैसे हो रहा है that means जो income है वो कुछ rich लोगों के हाथ में जा रही है या equally distribute हो रहा है अगर income का equally distribution है तब तो वो positive effect है और अगर income का distribution है वो equal नहीं है that means सरफ rich लोगों को मिल रही है poor लोगों को मिल ही नहीं रही है poor लोगों के हाथ में कुछ जाहीं नहीं रहा है तो वो क्या होगा, वो बैड एफेक्ट होगा उसका, नेगिटिव एफेक्ट होगा उसका, इसका मैं आपको बहुत सिंबल देती हूँ, उस एक्जामपल आपको बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा, Suppose that एक आपका कोई American friend है, ठीक है, और वो American friend आपको call करके कहता है, यार तुमारी economy की GDP तो increase हो गई है, तो अपकी बार जब मैं आउगा तो party तुम दोगे, definitely तुमारी भी income increase होई होगी, तो हमारा reply क्या होगा, economy क्यों होई है न, हमारी तो नहीं होई, हम कहां से करें, क्यों नही equal distribution था, अगर equal distribution हुआ होता, तो जितना बाकी लोगों को मिला, उतना ही आपको मिलता, तो unequal distribution का meaning यह हुआ, कि income कुछ दिश लोगों के हाथ में है, पूर लोगों के हाथ में नहीं है, जिसकी वज़ा से GDP हमारी increase तो हुई है, बट उसकी limitations, यह उसकी limitations भी हो गई है, क्योंकि मतलब होता है, कि वो किस से बना है, अभी-अभी मैंने आपको बताया, composition का meaning होता है, बना और GDP जो definition है, कि all goods and services produced in a country, तो GDP किस से मिलकर बना है, GDP बना है, goods and services से, goods and services, अब बात यह आई, कि depend करता है, इसमें कौन सी goods and services बनी है, ठीक, माल लीजिए, जो goods बनी है, वो defense बनी है, defense goods का economy के लिए क्या रोल है, economy के welfare के लिए, welfare के लिए, वेलफेर के लिए चाहिए हमें consumer goods and capital goods, लेकिन quantity किस की जादा है, defense goods की, तो उससे हमारी economy का welfare नहीं होगा, हाँ ठीक है, no doubt हम यह कह सकते हैं, कि defense items, हमको peaceful environment मिलेगा, but social welfare में there is no contribution of defense goods, clear आपको इतना ही लिखना है, जितना goods and defense goods, for economic welfare, consumer goods and capital goods are required, but if defense goods are increasing, there is no direct relation of welfare and defense goods, ठीक है, तो composition of GDP में कौन सी goods मनी है, अगर defense goods मनी है, तो उसे हमारी economy का कोई welfare नहीं होगा, यह हमारी economy के लिए beneficial नहीं है, सिरफ यह economic environment के लिए beneficial है, यह हमारे peaceful environment के लिए beneficial है, यह हमारे peaceful environment के लिए beneficial है, यह हमारे peaceful environment के लिए beneficial है, कंट के लिए beneficial नहीं है point number three non-monetary exchange non-monetary exchange का मतलब होता है बच्चा कि जिसमें हम लोग payment नहीं करते हो उसको हम बोलते है non-monetary exchange नाम से clear हो गया का non-monetary exchange, monetary मतलब money terms कि जहां पर money की terms में आप लोग exchange नहीं करते हो जहां पर goods को goods के साथ exchange किया जाता है पहले तो यह बता हो यह system अभी prevail करता यह नहीं करता है यह system है या नहीं exist है या नहीं अब आप लोग कहेंगे नहीं मैं में तो पहले था तो बच्चा यह system अभी वी आप commonly देख आप simply अपनी class में देखते हो class में किसी बच्चे के बास black pen है नहीं किसी बच्चेंज कर लेते हैं कि में पस दो black pen है तो मार पस दो blue है चले एक्सचेंज कर लेते हैं तो non-monetary exchange का मीनिंग क्या हुआ कि अपने goods को goods के साथ exchange कर लिया महां पर आपने कोई payment नहीं की है तो इस तरह का क्या कोई record है आपने अपने एक फ्रेंड से blue pen देके उसे black pen ले लिए क्या इस तरह का कहीं कोई record maintain है नहीं है जब इस तरह कोई record maintain नहीं है तो आप कैसे कह सकते हो कि GDP काउंट की जा रही है वो GDP करेक्ट आएगी नहीं आएगी वो GDP जो है वो अभी तक underestimated है उसको तो estimation किया ही नहीं गया GDP remains underestimated और जिसकी वजह से जब यह underestimated है तो common sense है हम इसको welfare के साथ कैसे connect कर सकते हैं क्योंकि जब मैं GDP exact पता ही नहीं है तो मुसे welfare के साथ connect कैसे कर सकते हैं क्लियर है तो non-military exchange में आप एक farmer का example डाल सकते हैं कि एक farmer है उसके पास वीड था उसने rice वाले से rice exchange कर लिया बट इसका कोई record नहीं है there is no record of such transactions in GDP point number four and the last point externalities ठीक है externalities externalities का मतलब क्या होता है बाहर से होने वाले effect बाहर से आप देखो बाहर से तुम्हें दो तरह की effect होते हैं एक होते हैं positive एक होते negative कैसे होते हैं ध्यान से सुनेंगे positive कैसा है और negative कैसा है जो book में given है मैं आपको भी बता पारे हैं और एक simple example दोंगे जो आप commonly देखते भी है माल लीजिए आप जिस सुसाइटी में रहते हैं उस सुसाइटी में बहुत ब्यूटिफुल सा पार्क है ठीक है अब बहुत ब्यूटिफुल सा पार्क है आप कभी जब कभी आपको मूद अपसेट होता है उस पार्क मे जाने के बाद ठीक है यह आप बिमार है उस पार्क में चले गए थोड़ा माइंड रिलाक्स हो जाता है तो हमारी जो है यह positive effect है उस पार्क का positive effect है हमारे लिए तो जो कोई भी उस पार्क में गया और उस पार्क को enjoy किया ठीक है उस पार्क को enjoy करने के बाद क्या उसके लिए कुछ भी पे किया नहीं कुछ भी पे नहीं किया और यह उसके लिए एक positive effect था बट क्या इसका कहीं कोई record है नहीं इसका किसी तरीके का कोई record नहीं है आगे दूसरा पर सुनेंगे फिर मैं दोने एक साथ हैड करूँगी negative अब मालनी जी आपके जिस society में आप रहते हैं वहीं पे side make industry है और जो इंडस्ट्री वहाँ पर है वो इंडस्ट्री pollution create कर रही है pollution create करने की वज़ा से आप लोग बिमार प्रपड़ रहे हैं बहुत जादा तो pollution की वज़ा से pollution कुन सा है air pollution noise pollution अब दोनों ही आपके लिए problematic है तो यहां आप पर negative पिक्टीव वेग्टेव बड़ क्या आपने इसके लिए कुछ पे किया है नहीं हम झात और यहां फ vet है यहां पो पॉजिट फेक्ट पर आ पको नेगडिव फैक्ट हो रहे हैं इससे social will fail को Mike ours हुरा है और इससे social it greater fracture को लाओ ग्रीज हो रहा है बड le GDP के अंदर यह positive और negative दोनों में से किसी को भी count नहीं किया जाता ना positive को कि हाँ इससे increase हुआ welfare ना negative को इससे loss हुआ welfare का तो दोनों को ही GDP में count नहीं कहता दोनों ही underestimated है तो इससे हम लोग कैसे कह सकते हैं कि GDP जो है हमने count भी calculate भी सही की है तो यह four points है distribution of GDP, composition of GDP, non-monetary exchange and externalities यह four points है जो कि GDP की limitations बताते हैं basically GDP का बढ़ना किसी भी economically beneficial होता है बट यह four points यहाँ पर clearly mention कर रहे हैं कि GDP के rise होने से यह last two points तो यह mention कर रहे हैं GDP सही से calculate हुई नहीं है और उपर के two points बता रहे हैं कि GDP के increase होने का meaning यह नहीं है कि economy का welfare होगा ही होगा I hope so clear हो गया होगा